गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज बेटा हम डिस्कस करेंगे किस तरीके से हम विंडो एक्सप्लोरर के अंदर कोई भी नया फोल्डर क्रिएट करते हैं, कैसे उस फाइल या फोल्डर को रीनेम करते हैं, सिलेक्ट किस तरीके से करते हैं, डिलीट किस तरीके से करते हैं। ओके, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, विंडो एक्सप्लोरर को ओपन करेंगे। डायरेक्टली कहाँ से कर सकते हैं बेटा, from task bar. Task bar से आप डायरेक्टली क्या कर सकते हो, विंडो एक्सप्लोरर को ओपन कर सकते हो। क्लिक किया, आपकी विंडो एक्सप्लोरर की स्क्रीन क्या होगी बेटा, ओपन अप होगी। ठीक है, अगर आपको कोई भी फाइल या फोल्डर क्रिएट करना है, सबसे पहले लेफ्ट पेन से बेटा क्या डिसाइड करो कि कहाँ पे आपको उस फाइल या फोल्डर को क्रिएट करना है। मैंने लोकल डिस्क सी पे क्लिक किया। ओके, सेकंड ऑप्शन है बेटा, सेकंड स्टेप है, किस पे क्लिक करेंगे, न्यू फोल्डर ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। Second step new folder option के ऊपर क्लिक किया। जैसे ही क्लिक करते हो बेटा, आपका एक नया फाइल या फोल्डर क्रिएट हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पे जहाँ पे न्यू फाइल या फोल्डर दिखाई दे रहा है बेटा, यहाँ पे क्या करो, अपने फाइल या फोल्डर का नेम टाइप कर दो। मैं क्या कर रही हूँ बेटा, क्लास टाइप किया। ठीक है, दैट मीन्स मेरा क्या क्रिएट कर दिया। एंड ये जो आपको ब्लैंक स्पेस दिख रहा है यहाँ पे बाहर क्लिक कर दो, तो आपका एक नया फाइल या फोल्डर क्या हो गया, क्रिएट हो गया। ठीक है, सेकेंड है if you want to rename. अगर आपको लगता है बेटा इस फाइल या फोल्डर का नेम ठीक नहीं है या फिर किसी और भी फाइल या फोल्डर का आप क्या करना चाह रहे हो, नेम चेंज करना चाह रहे हो, दैट मीन्स आप उसको रीनेम करना चाह रहे हैं, तो सबसे पहले किस पे क्लिक करें बेटा, फाइल या फोल्डर को क्लिक करो। After that you have to click on organize option. Organize option पे क्लिक किया and then you have to select rename. आप किस पे क्लिक करोगे, रीनेम पे क्लिक करोगे। जैसे ही रीनेम पे क्लिक करोगे, देखो आपका दोबारा से वही बॉक्स अपीयर हो गया। यहाँ पे आप, आप क्या कर सकते हो, रीनेम। मैंने इसको किस रीनेम कर दिया, स्कूल पर से क्या कर दिया, रीनेम कर दिया। ठीक है, दैट मीन्स मेरे फाइल या फोल्डर का क्या हो गया, नेम चेंज हो गया। दैट मीन्स मैंने इसको क्या किया, रीनेम कर दिया। Okay, if you want to select, select all the file या फोल्डर्स, आपको क्या करना है बेटा, सभी फाइल या फोल्डर्स को एक साथ क्या करना चाह रहे हो आप, सिलेक्ट करना चाह रहे हो। तो उसके लिए कहाँ जाओगे, क्लिक ऑन ऑर्गेनाइज ऑप्शन। किस पे क्लिक करो, ऑर्गेनाइज ऑप्शन के ऊपर, एंड वहाँ से किस पे क्लिक करो बेटा, सिलेक्ट ऑल। जैसे ही सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करोगे तो आपके जितने भी फाइल या फोल्डर्स हैं वो क्या हो जाएंगे, ऑटोमेटिकली सिलेक्ट हो जाएंगे। ओके, फोर्थ है बेटा जो आपको सीखना है, that is how can you delete a file या फोल्डर। अगर आपको क्या करना हो बेटा, कोई भी फाइल या फोल्डर डिलीट करना हो तो सबसे पहले क्या करोगे, सिलेक्ट। सिलेक्ट किया फाइल या फोल्डर को, एक या एक से ज़्यादा जितने भी फाइल या फोल्डर्स को आप चाह रहे हो डिलीट करना, उन सबको सिलेक्ट कर लो। मैं स्कूल को डिलीट करना चाह रही हूँ, स्कूल के ऊपर क्लिक किया, कहाँ जाओगे, मेन्यू बार के ऊपर किस पे क्लिक करना है, ऑर्गेनाइज ऑप्शन के ऊपर। ठीक है, यहाँ से आपको क्या मिलेगा बेटा, डिलीट ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, वो आपसे पूछेगा कि you, you are sure that you want to delete, This folder. आप श्योर हो कि आप इस फाइल या फोल्डर को डिलीट करना चाहते हो या नहीं। अगर आप श्योर हो बेटा कि आपको डिलीट करना है तो किस पे क्लिक कर दो, यस पे, अदरवाइज आप किस पे क्लिक कर दो, नो पे। मैंने यस पे क्लिक किया तो देखो मेरा यहाँ से फाइल या फोल्डर क्या हो गया, वो डिलीट हो गया। ठीक है, इस तरीके से आप क्या कर सकते हो बेटा, कोई भी फाइल या फोल्डर क्रिएट कर सकते हो, रीनेम कर सकते हो, सिलेक्ट कर सकते हो एंड डिलीट कर सकते हो। ओके, तो ये सभी आप अपना एक बार रीड कर लेना एंड अच्छे से वीडियो को देख लेना। अगर अब भी कोई डाउट रहता है तो क्लियर कर देंगे आपका। Okay, thank you.